यह ऑर्गेनिक कीटनाशक टमाटर के मुरोड़िया रोग leaf curl virus को एक बार में ही ख़त्म कर देगा। और ये हम घरेलू उपाय आपको बता रहे हैं, ये हमने घर पे ही तैयार किया है ऑर्गेनिक कीटनाशक। इसका छिड़काव करने से टमाटर के पौधे पर कितनी भी पुरानी बीमारी क्यों ना हो, एक बार में ही ख़त्म हो जाएगी। पौधे पर बहुत ज़्यादा फूल फल आने लगेंगे। ये हमने कैसे तैयार किया, क्या किया चीज़ों की हमें ज़रूरत रही, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो कैसे आप सब लोग, कैरी गार्डन में आपका स्वागत है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इस टमाटर के पौधे की केयर टिप्स के बारे में बात करेंगे। ये हमने टमाटर का पौधा लगा रखा है जिस पर मुरोड़िया रोग leaf curl virus का अटैक हुआ है और कीड़े ने भी बहुत अटैक किया है, पत्तियों को खाने लगा। यदि ये टमाटर के पौधे पे आ गया तो हमारे टमाटर की पूरी फसल को ये बर्बाद कर देगा। हमारे टमाटर के पौधे पे जो भी एक आध फूल फल बनेगा वो छोटे साइज का बनेगा, अन्यथा फूल गिर जाता है। तो इस बीमारी से हम कैसे छुटकारा पाएँ, क्या हमें सावधानी रखनी चाहिए? तो देखिए, जब इस तरह का हमारे टमाटर के पौधे पर या मिर्च के पौधों पर ये बहुत ज़्यादा बीमारी अटैक करती है, पपीता के पौधे पे बहुत ज़्यादा करती है, तो सबसे पहले इनमें देखिए पानी की हमें हल्की सी नमी तो बनाए रखनी है, क्योंकि हमें पौधा जीवित रखना है। इसके अलावा इस तरह की लाइन बनने लगे इस पर, क्योंकि इसे थ्रिप्स बोलते हैं, पत्तियां मुड़ जाती हैं, इसे थ्रिप्स बोलते हैं। अब इस चीज़ से छुटकारा पाने के लिए हमें दो चीज़ों की ज़रूरत रहेगी। वो दो चीज़ क्या है, जैसे कि अभी ये पत्तियां मुड़ी हुई है, अगर उन दो चीज़ों का छिड़काव कर दो तो बिल्कुल एक ही बार में ये पत्तियां बिल्कुल सही हो जाएंगी और पौधा बहुत ज़्यादा फूल और फल देगा। तो चलिए अब हम उस चीज़ को जानते हैं। तो आज हम घर पर ही ऑर्गेनिक कीटनाशक बना के तैयार करेंगे इन दो चीज़ों से। देख के आप समझ गए होंगे, मेरे हाथ में आपको दो चीज़ दिख रही हैं। सबसे पहले हमने अदरक को लिया हुआ है, जो कि हम अपने खाने में, चाय में, अन्य प्रकार के कामों में इस्तेमाल करते हैं। तो आपको अदरक चाहिए। दूसरी चीज़ आपको चाहिए नीम की ताज़ा पत्तियाँ, ये बहुत ज़रूरी है। यदि आप लोग शहर से बिलोंग करते हैं, नीम की पत्तियाँ नहीं हैं, तो आप नीम ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमारे पास नीम की पत्तियाँ अवेलेबल हैं, तो हमने नीम की ताज़ा पत्तियाँ ली हुई हैं, क्योंकि इन दोनों चीज़ों का यानी कि अदरक और नीम की पत्तियों का हमें रस निकालना है। यही रस हमारे टमाटर के पौधे पर लगे मुरोड़िया रोग leaf curl virus को एक बार में ही ख़त्म करेगा। तो सबसे पहले तो हमने ये अदरक लिया हुआ है। अदरक की हम इसमें एक छोटी सी गांठ डालेंगे और देखिए हमने एक कूटने वाला एक खल्लड़ लिया हुआ है, तो अच्छे से हम इसे बारीक कर लेंगे। इसमें से हम रस को निकालेंगे इस ऑर्गेनिक कीटनाशक को बनाने के लिए। तो हमने अदरक ले लिया। दूसरी चीज़, ये जो नीम की ताज़ा पत्तियां हैं जो हमारे पास हैं, तो इन पत्तियों को लेकर हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से इन्हें हम बारीक कर लेंगे, यानी कि कूट लेंगे और इनमें हल्का हल्का हम पानी प्रयोग करेंगे। तो चलिए अब सबसे पहले तो हम इस चीज़ को तैयार किए लेते हैं। ये देखिए, मैं बिल्कुल आपको एक रुपया भी खर्च करने की ज़रूरत नहीं रहेगी, मैं घरेलू उपाय आपको बता रहा हूँ। तो इस तरीके से हमें पहले तो इसकी अच्छे से आ, कूट लेना है। ये देखिए हमने आ, कूट लिया है, हल्का ये बारीक हो गया। अभी मैं इसे और कूटूंगा, लेकिन इसमें थोड़ा सा पानी और डाल लेंगे हम, तो इससे क्या है, आसानी रहेगी क्योंकि इसका रस निकल आएगा। तो चलिए इस पानी को हम डाले देते हैं इस तरीके से। अब थोड़ा सा इसे हम मिलाएंगे तो यहाँ पे देखिए अब ये पूरी तरीके से आपको दिख रहा होगा कि इसका जो पत्तियों में जो रस था वो पानी के अंदर आ चुका है। अब देखिए जैसे ही मैंने हिलाया तो पानी का कलर भी चेंज हो गया। अब ये पूरी तरीके से ऑर्गेनिक कीटनाशक बनके तैयार है। इसके अलावा आपके पौधों पर कीड़े लग जाते हैं या पत्तियों में छेद करने लगते हैं, तना छेदक बीमारी का अटैक हो जाता है, उस पर भी आप इसका स्प्रे करें, बहुत तेज़ी से ये काम करता है ये ऑर्गेनिक कीटनाशक। अब ये बनके तैयार है, तो इसे हम एक स्प्रे बोतल में इस पानी को जो हमने कीटनाशक बना के तैयार किया है, इसमें जो भी सूक्ष्म पोषक तत्व निकले हैं पानी के अंदर रिलीज हुए हैं, और उसे हम इसमें डाल लेंगे ऑर्गेनिक कीटनाशक को। तो हमने एक छलनी और एक स्प्रे बोतल ली है, तो अच्छे से इसकी मदद से इसमें छान के हम इसमें डाले देते हैं। इसमें हमने स्प्रे बोतल में 200 सौ एम एल पानी को और लिया हुआ है। तो चलिए जल्दी से हम इसे छान लेते हैं। इस तरीके से ये आपको काम करना है अपने पौधे से मुरोड़िया रोग leaf curl virus को ख़त्म करने के लिए। सबसे बेस्ट तरीका ये मैंने आपको बताया है कि पौधों से कीड़ों को और मुरोड़िया रोग leaf curl virus को ख़त्म करने का। तो ये बनके तैयार है। अब इसका हम छिड़काव करेंगे अपने टमाटर के पौधे पर। तो चलिए इसका हम ढक्कन लगा लेते हैं। अब देखिए मैं इसका पूरे पौधे पर छिड़काव किए देता हूँ। तो दोस्तों यही तरीका है टमाटर के पौधे से मुरोड़िया रोग leaf curl virus को ख़त्म करने का एक ही बार में। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो उपयोगी लगी होगी। यदि वीडियो उपयोगी लगी तो इस वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.